कNo needed हलो फ्रेंट्स वेलकम बैक्ट तू मै चैनल शालू द्रerman लफ और आज मैं आपके लिए आलू हरे पयाज की सबजी की रेसिपी लेगर आई हूँ आज मैं आपको हरे पयाज और आलू की सबजी रेसिपी कैसे बना सकते हैं वह मैं आज आपको सिखांगे तो आईये सीख लेते हैं तो दिखिए इसका हरा प्याज हमने लिया है इसके लिए तो हरा प्याज का बल्ब गहता है काम जानोरा हमते हैं चा estarThe लिया है तो एदिक्षा बीच में से इसको डिवाइट कर लिए और बाद में इसको लंबा-लंबा हम काट लेंगे आप अपनी मंचाही शेप में जितना चोटा या बड़ा काटना चाहें उस शेप में आप आलू को काट सकते हैं पर मैंने यहाँ पर इस तरह से दो पाट करके और लंबा काटा है तो यह देखिए आलू प्याज हमारा काट कर बिल्कुल तयार है सारे आलू को यह देखिए इस तरह से हमने लंबाई में काट कर तयार कर लिया है बाकी प्याज का जो हरा पोर्शन होता है आप देख सकते हैं इसको हमने बारीक काटा है और जो इसका बल्ब होता है उसको भी हमने काट कर रख लिया है आप चाहें तो हरे प्याज को और ज्यादा बड़े तुकलों में काट सकते हैं तो आईए से शुरू करते हैं हम हरे प्याज और आलू की सबजी की रेसिपी तो ये देखें इसको बनाने के लिए हमने यहाँ पर एकड़ाई लिये इसमें हमने लिया है एक चमचे के करीब तेल तो तेल जब हमारा गरम हो जाएगा तब इसमें हम डालेंगे जीरा तो लगबग आदी चमच के करीव आप इसमें जीरा डाल दें और जीरे को अच्छे से चटक जाने दें, उसके बाद इसमें डालेंगे हरी मिर्च तो यह देखिए फ्रेंट, इस तरह से हम इसमें 2-3 हरी मिर्च डालेंगे, हरी मिर्च को हमनें बारी काट लिया है आप शायब इसमें सूखी हुई लाल मिर्च भी तोड़कर डाल सकते हैं तो हरी मिर्च को अच्छे से आप भुण जाने दे इस काम को हमें मीडियम से हाई फ्लेम की बीच में करना है तो हरे प्याज आलू की सबजी है तो obviously इसमें प्याज तो हम बाद में डालेंगे इसलिए इसमें हम अभी प्याज नहीं डालेंगे सबसे पहले जो आलू है जिसको हमने लंबा काटा था इसको हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे तो लगबग 2-3 मिन तक हम इन आलू को मेडियम से हाई हीट के बीच में फ्राई करेंगे ताकि जो आलू है अच्छे से सिख जाए तो इसमें एक हल्की सी कोटिंग आ जाएगी जो की बनने के बाद बहुत अच्छे लगेंगे हमारे आलू प्याज की सबजी तो ये देखिए इस तरह से आप मिक्स करते हुए इनको मेडियम से हाई फ्लेम के बीच में अच्छे से भून लें थोड़ा सा कर आप इसको भून लेंगे तो जो सबजी का टेस्ट है वो और भी ज़्यादा अच्छा आएगा और चाहें तो आप प्याज और आलू एक सार डाल सकते हैं और इनको बिल्कुल स्लो फ्लेम करके आप चढ़ा दें नमक डाल दें इसमें, हल्दी डाल दें, धनिया पाउडर डाल दें और बस इसको बिल्कुल गलने तक पका लें तो आपकी सब्जी रेडी हो जाएगी पर अभी हम इसको इसको इस तरह से नहीं बनाएंगे हम इसको थोड़ा सा भूनेंगे और इसके बाद इसको बनाएंगे तो यह देखिए फ्रेंड्स इसको आलू को हमने लगबग 2-3 मिट तक भून लिया है तो आलू हमारा हलका सा सिक चुका है तो फ्रेंड्स अब हम इसमें एड़ कर देंगे प्याज जो हमने काट कर रखा था तो जो इसका बल्व होता है हरे प्याज का वो भी हमने एड़ कर दिया है साथी जो ग्रीन पार्ट होता है वो भी हमने एड़ कर दिया है अब सारी चीज़ों को अच्छे से अलू के साथ मिक्स कर लेंगे तो यह देखिए इस सतरह से लगबगा दार चलाते गुए आलू और प्याज की उससाब से आप इसमें नमक एड़ कर दें साथी हम इसमें एड़ करेंगे थोड़ी सी हल्दी पाउडर इससे बहुत अच्छा कलर आएगा हमारी सब्जी का आपको ध्यान इस बात कर रखना है कि हल्दी बहुत ज़्यादा एड़ नहीं करनी है आप देख सकते हैं एक शौथाई चम्मच के करीबी मैंने इसमें हल्दी एड़ किया साथ हम इसमें थोड़ा सा धनिया पाउडर डालेंगे तो आदी चम्मच आप इसमें धनिया पाउडर डाल दें इन सारी चीजों से बहुत अच्छा टेस्ट आएगा मिक्स कर लें आप सारी चीजों को तो लास्ट में अब इसमें कुछ मसाले मिलाएंगे, जो कि सबजी को और ज्यादा टेस्टी बना देंगे। तो यह देखिए, इसको एक बार हम मिक्स कर लेते हैं toch यह देखिए, उपनो अच्वेस कर लिया है, तो आप चाहें तो गरम मसाले की क्वांटिटी भड़ा भी सकते हैं, साथ ही हम इसमें एक चौथाई चमच के करीब ही रालेंगे अमचूर पाउडर याने की खटाई तो मैंगो पाउडर हमने इसमें लास्ट में अट कर दिया है जो बहुत अची खटास देगा सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लें सबजी के साथ और बस हमारी जो आलू हरे प्याज की सबजी है ये बनकर बिलकुर रेडी है आप भी अपने घर में मेरी ये आलू हरे प्याज की सबजी की रेसिपी जरूर ट्राई करें अगर आपको मेरी ये सबजी पसंद आए तो आप प्लीज लाइक का बटन दबाएं और मेरी इस रेसिपी को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें कॉमेंट करके मुझे नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसके पास कॉमेंट बॉक्स होता है उसमें लिखकर मुझे जरूर बताएं कि आपको मेरी ये सबजी कैसी लगी अगर आपको मेरी ये हरे पे आज अलू की सबजी की रेसिपी पसंद आए तो मुझे लाइक करें सब्सक्राइब करें और कॉमेंट करके बताएं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू फर वाचिंग दिस रेसिपी फिर मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ बाई